देखिए एक important concept यहाँ पे यह है कि आपका middle term अगर distributed twice है देखिए एक बार तो distributed होना ही चाहिए middle term को so that है कि मैं valid conclusion मिल पाए लेकिन अगर दो बार distributed है then जो आपका final conclusion है वो universal नहीं हो सकता यह एक important concept है इसको ध्यान रखिएगा for example यहाँ पे आप देख सकते हो कि यह premise दी हुए है कि no coin is a ring ठीक है तो इस वाले में आप जानते हो कि subject भी आपका distributed होता है और predicate भी आपका distributed होता है that means coin and ring both of them will be distributed ठीक है और इस वाली premise में all rings are bangle इसमें केवल आपका जो subject होता है वो distributed होता है ठीक है यहाँ पे आपका केवल subject distributed होगा और आप देख रहे हो कि दोनों premise में आपका जो common जो term है वो है हमारा क्या rings ठीक है तो अब आप यहाँ पे इस rule के according आपका जो quantifier जो यहाँ पे लगेगा वो universal नहीं लगा सकते हमने पढ़ा था कि no and all है तो हम हमेशा no लगाएंगे right बट इस वाले case में क्योंकि distributed twice है हम universal quantifier नहीं नकाल सकते because all and no यह दोनों के दोनों आपके universal quantifier है rather than no हम यहाँ पे इसकी जगे हम यहाँ पे use करेंगे sum जो कि particular है particular quantifier है तो यह एक important concept है इस rule को आप ध्यान रखेगा आगे जाके हम इसकी उपर एक question भी करेंगे और तब आपको यह और rule और अच्छे से clear out हो जाएगा देखिए यह हमें question दिया हुआ है जिसमें पहली premise में का गया कि no coin is a ring and second premise में का गया कि all rings are bangles तो middle term आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा rings है ठीक है यहाँ पे आप देखोगे कि जो ring है जो यहाँ पे आप देखोगे कि subject और predicate दोनों के दोनों आपके distribute होते हैं इस वाली type की premise के लिए और यहाँ पे इस वाली premise में केवल आपका जो ring है वो distributed है that means subject ही आपका यहाँ पे distributed होता है अब आप देखोगे कि जो ring जो हमारा middle term था वो दो बार distribute हो गया अब हमने समझा था कि अगर आपका जो middle term है वो distributed twice हो जाए तो आपका जो final conclusion है वो universal नहीं हो सकता आप यहाँ पे देख रहे हो कि no एक आपका universal quantifier है और all है वो भी आपका एक universal quantifier है तो normally हमने rule में पढ़ाता कि no और all आता है तो final conclusion आपका no से शुरुआत होगा बट इस case के अंदर हम सम लिखेंगे बिकाज आपका जो middle term है वो distributed twice है ठीक है और क्योंकि negative negation भी यहाँ पे है ठीक है negation भी हमने यहाँ पे use किया है तो answer जो है आपका particular negative होना चाहिए ठीक है particular negative तो इसका जो conclusion जो answer निकलेगा वो कुछ इस तरह से निकलेगा कि some bangles some bangles are not coins यह आपका conclusion निकलेगा some इसलिए आया because आपका जो middle term था वो twice distributed था और not आपका इसलिए because यहाँ पे आपका negation लगा हुआ था तो negation आपका आना ही था तो इसलिए जो final conclusion था वो particular negative होना चाहिए था